नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study I Q education platform पे। आज हम शुरू करने जा रहे हैं Indian economy Ramesh Singh twelfth edition का Chapter 11। अभी तक हम बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कर चुके हैं, हमने 10 चैप्टर पूरे कर लिए। आज हम आगे Chapter 11 की तरफ बढ़ेंगे। आप study iq पे इन विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। इसके पीडीएफ्स आप मेरे टेलीग्राम चैनल @kapillive से डाउनलोड कर सकते हैं और आप मुझे @kapilsikka Twitter हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया है, comprehensive कवरेज होगा। ये बुक अगले 15 से 16 क्लासेस में ख़त्म कर दी जाएगी। बैंकिंग के लिए अच्छी है, एसएससी के लिए अच्छी है और यूपीएससी के लिए तो ये मस्ट है। ठीक है, अगर आप ईपीएफओ देने जा रहे हैं नेक्स्ट मंथ, तब भी ये बुक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको कवर करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Chapter 11 बात करता है इंडियन फाइनेंशियल मार्केट्स की। तो इस बुक के कंटेंट्स एक बार देखते हैं। इस चैप्टर के मनी मार्केट के बारे में हमें पढ़ना है, म्यूचुअल फंड्स के बारे में पढ़ना है। तो मनी मार्केट यहाँ पे आप देखेंगे दो टाइप्स में आपको मिलेगी। देन उसके बाद आपको फर्दर कैपिटल मार्केट का यहाँ पे मेंशन मिलेगा, लेकिन कैपिटल मार्केट को डिटेल में हम पढ़ेंगे थर्टीन्थ चैप्टर में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं फाइनेंशियल मार्केट होती क्या है। देखो, फाइनेंशियल मार्केट ये कहती है कि जहाँ पे फंड्स सरप्लस से स्केर्सिटी की तरफ ट्रांसफर होते हैं, जहाँ पे भी ट्रांजेक्शन होता है फंड सरप्लस का फंड स्केर्सिटी के साथ, उसे हम कहते हैं फाइनेंशियल मार्केट। यानी जहाँ पे लेनदार और देनदार दो ऐसे पार्टीज हैं, दो ऐसे लोग हैं जो ट्रांजेक्शन करते हैं, वो होती है फाइनेंशियल मार्केट। अब ये फाइनेंशियल मार्केट यूजुअली इंटरेस्ट के बेसिस पे की जाती है, जो ट्रांजेक्शन्स होती हैं, या डिविडेंड के बेसिस पे की जाती है। मतलब सरल शब्दों में आपने किसी को पैसा देना है, आप चाहेंगे कि बदले में कुछ रिटर्न आपको मिले, है ना। आपने किसी को लेंडिंग करनी है, कोई आपसे बोरोइंग कर रहा है, तो आप चाहेंगे कि बदले में मुझे कुछ इंटरेस्ट मिले, कुछ डिविडेंड मिले, कुछ प्रॉफिट मिले। तो वही होता है फाइनेंशियल मार्केट का काम कि आपको इस तरह के इंटरेस्ट और डिविडेंड्स प्रोवाइड करती है। फाइनेंशियल मार्केट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज्ड मार्केट जो ऑर्गेनाइज्ड इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं, अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट जो मनी लेंडर्स वगैरह चलाते हैं। इन सबको हम डिटेल में पढ़ेंगे। फाइनेंशियल मार्केट अगेन दो कैटेगरीज में डिवाइड की जा सकती है, short term market, long term market. तो इस चार्ट के थ्रू समझते हैं। ये हुई हमारी फाइनेंशियल मार्केट, इसे आपने डिवाइड किया शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म वो मार्केट जो 364 डेज के नीचे के ट्रांजेक्शन्स को देखती है, मतलब जहां पे पैसे का आदान प्रदान 364 दिन से कम अवधि के लिए किया जाता है। लॉन्ग टर्म जो 365 और मोर डेज के लिए होती है, यानी एक साल से ज़्यादा के लिए होती है। शॉर्ट टर्म मार्केट में आती है money market, long term market में आती है capital market. Short term market जो है, मनी मार्केट जो है, वो ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड दोनों तरह से बटी होती है। तो इसको हम फर्दर समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले चलते हैं मनी मार्केट पे। देखो, मनी मार्केट एक शॉर्ट टर्म मार्केट है। यहाँ पे मनी कोर एस्पेक्ट है, ठीक है, तो मनी का ही आदान प्रदान ट्रांजेक्शन हो रहा है। यहाँ पे जो ट्रेड होता है वो इंडिविजुअल्स के बीच में भी हो सकता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बीच में भी हो सकता है, गवर्नमेंट और बैंक्स के बीच में भी हो सकता है। तो ये सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं।
इसके अलावा जो यहाँ पे ट्रेड होता है वो कहा जाता है, जो एक्सचेंज होता है वो कहा जाता है कि डिस्काउंट रेट पे होता है। मतलब जो रेट यहाँ पे दिया जाता है वो इंटरेस्ट रेट नहीं होता, वो होता है डिस्काउंट रेट। डिस्काउंट रेट का मतलब अगर हम डिटेल में समझने की कोशिश करें तो डिस्काउंट रेट का मतलब ये होता है, let us से आपको मैंने कोई फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बेचा, ठीक है। अब मैंने इससे कहा इस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की जो वैल्यू है वो है हंड्रेड रुपीज़, आपको इस पर पाँच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा छः महीने के बाद, यानी ये सौ रुपये आप मुझे दे जाओ, ठीक है, ये इंस्ट्रूमेंट ले जाओ, छः महीने बाद मेरे पास आना, पाँच परसेंट इंटरेस्ट दूंगा। तो वो कैसे होता है, ये डिस्काउंट रेट पे इशू होगा, यानी ऑलरेडी सौ रुपये की चीज़ आपको पचानवे रुपये में दे दी जाएगी, तो पहले ही पाँच रुपये डिस्काउंट कर दिए गए। जब आप मेरे पास आओगे छः महीने बाद, मैं इसके बदले आपको सौ रुपये दे दूंगा। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपको इंटरेस्ट जो है मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये किया जाता है, ये होता है डिस्काउंट रेट। तो यही डिस्काउंट रेट कई बार इंटरेस्ट रेट के साथ भी इंटरचेंज होता है। तो याद रखना, जितने भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं, गवर्नमेंट ट्रेजरी बिल्स होते हैं, ये सब डिस्काउंट रेट पे इशू किए जाते हैं। बॉन्ड्स होते हैं, सब डिस्काउंट रेट पे इशू किए जाते हैं। यानी इसकी एक फेस वैल्यू होती है जो फाइनल मैच्योरिटी पे आपको मिलती है। यानी अगर उस पर लिखा है सौ रुपये, तो शायद वो आपको बयानवे रुपये, तिरानवे रुपये में मिल जाए, चौरानवे रुपये मिल जाए, जो भी इंटरेस्ट रेट है या जो भी आपको उस पर रिटर्न मिलना है। लेकिन जब आप वापस देने जाओगे एक साल के बाद, छः महीने के बाद, जो भी ड्यूरेशन है, तो आपको फेस वैल्यू मिल जाएगी, यानी सौ रुपये वापस मिलेंगे। ये होता है डिस्काउंट रेट। चलते हैं मनी मार्केट की तरफ। देखो, मनी मार्केट की जो बोरोइंग्स हैं वो कोलेटरल के साथ भी हो सकती हैं, कोलेटरल फ्री भी हो सकती हैं, वो वेरी करेगा टाइम टू टाइम। अब यहाँ पे फाइनेंशियल एसेट्स जो हैं वो क्विकली मनी में कन्वर्ट हो जाते हैं, बहुत लंबा समय नहीं लगता। आपने पैसे दिए, बदले में आपको ट्रेजरी बिल्स मिल गए, आप ट्रेजरी बिल्स लेके गए, बदले में आपको पैसे मिल गए। तो क्विक ट्रांजेक्शन्स होते हैं मनी मार्केट में और कम से कम ट्रेडिंग कॉस्ट होती है। बहुत सस्ते दामों में इन सब चीज़ों का आदान प्रदान होता है। क्योंकि ये बहुत छोटे समय के लिए होता है तो उसमें इंटरेस्ट रेट बहुत हाई नहीं होता। आप देखेंगे जो शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट होता है वो हमेशा लो होता है। क्यों लो होता है? देखो, जब एक छोटी अवधि का आपको कोई ट्रांजेक्शन आपके साथ किया जाता है, आपको लेंडिंग बोरोइंग की जाती है, तो उसमें इंटरेस्ट रेट कम इसलिए रखा जाता है क्योंकि बहुत जल्दी पैसा वापस आ जाएगा। तो देखो, बहुत ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलेगा। श्योरिटी, जितनी जल्दी पैसा वापस आएगा उतनी श्योरिटी, देखो ये जितनी शॉर्ट टर्म के लिए आप पैसे को देंगे तो आपको उतनी श्योरिटी होगी यार पाँच महीने की बात है वापस आ जाएगा, तो उसमें आपको बहुत रिटर्न नहीं मिलेगा। लेकिन जब वो अवधि पंद्रह साल, दस साल, बीस साल हो जाएगी तो बीस साल किसने देखे हैं, कौन जानता है बीस साल बाद क्या होगा। तो इसलिए लंबी अवधि के जो लोन्स होते हैं उसमें इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा होता है। छोटी अवधि की जो बोरोइंग लेंडिंग होती है उसमें इंटरेस्ट रेट बहुत कम होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि मनी मार्केट में बहुत कम प्राइस पे ट्रांजेक्शन्स होते हैं, इसलिए यहाँ पे लिक्विडिटी बहुत हाई होती है क्योंकि बहुत जल्दी इसको आप इसकी सेल परचेस करते हैं। अब मनी मार्केट जो है वो ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड दोनों तरह से काम करती है। मनी मार्केट क्यों करी जाती है, क्यों रखी जाती है, इसका सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि मनी की अवेलेबिलिटी ईजी कर देती है मनी मार्केट में। अब बैंक को दो चार दिन के लिए पैसा चाहिए, अब बैंक दो चार दिन के लिए आरबीआई नहीं जाएगा, बैंक दो चार दिन के लिए मार्केट से पैसा नहीं उठाएगा, दो दिन की बात है, है ना। बैंक कोई ट्रांजेक्शन करना चाहता है, उसको कुछ पैसे शॉर्ट पड़ रहे हैं, सौ करोड़ रुपए शॉर्ट पड़ रहे हैं। अब वो सौ करोड़ के लिए मार्केट तो जाएगा नहीं, ठीक है, पैसा उठाने, या आरबीआई के पास भी नहीं जाएगा, तो बैंक टू बैंक ट्रांजेक्शन कर लेगा, bank to bank call money option ले लेगा। तो ईजी अवेलेबिलिटी मनी होती है मनी मार्केट में, क्योंकि दूसरे बैंक को भी पता है यार दो दिन की बात है, मेरे पास अभी पाँच सौ करोड़ रुपए फालतू पड़े हुए इसको दे देता हूँ, दो दिन का इंटरेस्ट समेत ये मुझे दो दिन बाद लौटा देगा, फिर मैं अपने काम कर लूँगा, क्योंकि मुझे अभी दो तीन दिन बाद पैसे की ज़रूरत है। तो यही होता है मनी मार्केट का कॉन्सेप्ट कि ईजी अवेलेबिलिटी होती है यहाँ पे मनी की, इनकम जनरेशन साथ साथ होती रहती है, सपोर्ट होता रहता है ग्रोथ को। अब देखो बैंक अपना काम करते रहते हैं, बैंकों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ती, दो चार दिन की बात है, दो चार दिन का उधार मिल जाता है, फिर दो चार दिन में लौटा देते हैं। इससे क्या होता है, डे टू डे जो शॉर्टफॉल्स होते हैं वर्किंग कैपिटल के वो भी पूरे हो जाते हैं। कोई फैक्ट्री है, कोई इंडस्ट्री है, अब इंडस्ट्री को बस छः महीने के लिए वर्किंग कैपिटल चाहिए, ठीक है, उसको सैलरीज बांटनी है, कोविड का टाइम है, अब वर्किंग कैपिटल इस समय कम है, छः महीने की बात है, उसे पता है छः महीने बाद मेरी दूसरी यूनिट स्टार्ट हो जाएगी। लेट अस से ए फैक्ट्री है, उसको छः मंथ के लिए पैसे चाहिए, क्योंकि छः महीने बाद उसकी दूसरी यूनिट स्टार्ट हो जाएगी, तो फिर वहाँ से उसको इनकम आने लगेगी। अब वो लंबा लोन तो नहीं लेगा, तो वो छः महीने के लिए मनी मार्केट से, एक इंस्ट्रूमेंट अभी हम देखेंगे, मनी मार्केट से पैसा उठा सकता है। तो यही पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है मनी मार्केट का। और कहा जाता है मनी मार्केट कैपिटलिस्टिक गोल्स को पूरा करती है और फंड्स की स्केर्सिटी को भी पूरा करती है। कभी फंड्स नहीं है, कोई इशू आ रहा है, कोई क्राइसिस आ रही है, तो इन सब चीज़ों में इन स्केर्सिटी को पूरा किया जाता है। अब आगे इंडिया में देखते हैं कि मनी मार्केट कैसे फंक्शन करती है। देखो मनी मार्केट इंडिया में कहा जाता है बहुत नई मार्केट है, सिर्फ तीन तीस साल पुरानी, तीन डिकेड्स पुरानी है। पहले सिर्फ मनी मार्केट गवर्नमेंट को सर्व करती थी, उसके बाद उसको लोकल और off the government private institutes के लिए भी खोला गया। चक्रवर्ती कमेटी ने इसकी नीड पहली बार बताई 1985 में, कहा कि इंडिया में अगर इंडस्ट्रीज़ को बढ़ावा देना है तो मनी मार्केट ज़रूरी है। मनी मार्केट से बैंकिंग सेक्टर भी बेटर होगा, इंडस्ट्रीज़ को भी छोटे छोटे लोन्स मिलेंगे कम अवधि वाले, जिससे वो अपनी ग्रोथ देख पाएंगी। इसी के बाद वागुल कमेटी ने इसका एक ब्लूप्रिंट बनाया कि कैसे इंडिया में मनी मार्केट को ऑपरेट करना है। और अब मनी मार्केट ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड दोनों तरह से काम कर रही है। ऐसा नहीं है कि पहले मनी मार्केट नहीं थी, पहले भी थी, पहले साहूकारों के द्वारा, श्रॉफ्स बैंकर्स के द्वारा, ठीक है, इस तरह से मनी मार्केट ऑपरेट करती थी, पर अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में।
उसके बाद इसी सेक्टर को ऑर्गेनाइज्ड किया गया। तो अगर हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करें, अनऑर्गेनाइज मतलब जो गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर है। साहूकार का कॉन्सेप्ट आप देख ही रहे हैं, ज़मानों से चला आ रहा है। तो यही साहूकारी का जो कॉन्सेप्ट है ये अनऑर्गेनाइज मनी मार्केट की बात करता है। सेंचुरीज से चला आ रहा है, कोई नहीं जानता कब से, जब से शायद पैसा आया है तब से चला आ रहा है। सरकार इसे रेगुलेट नहीं कर पाती, पर हाँ रिकॉग्नाइज करती है, मना भी नहीं करती करने से। जैसे कि आपने देखा है साहूकार लोग मिलते हैं, ठीक है, गांव देहात में बहुत साहूकार लोग दिख जाते हैं जो किसानों को लोन देते हैं। तो ऐसा नहीं कि सरकारें जो हैं वो साहूकारों को पैसा देने से मना करती हैं, ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो सरकार रिकॉग्नाइज करती है, सरकारें भी जानती हैं कि साहूकारी का जो सिस्टम है चलता आ रहा है, श्रॉफ बैंकर्स का जो सिस्टम है ये चलता आ रहा है, तो इसको अलाउ किया जाता है। लेकिन इसके साथ साथ गवर्नमेंट कोशिश करती है कि फार्मर को आप फॉर्मल क्रेडिट सेक्टर में लाएं। फॉर्मल मतलब बैंकों से उनको क्रेडिट दिलवाएं, बैंक उन लोगों को लोन दें, क्योंकि बैंक वैंक जब लोन देते हैं तो सस्ता लोन देते हैं, साहूकार लोग बहुत महंगा लोन देते हैं। और 1997 से इनको एन बी एफ सीज भी बनाया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे साहूकार लोग थे, बड़े-बड़े साहूकार हैं, जो बैंकर कम्युनिटी होती थी, उनको सरकारों ने लाइसेंस दे दे के बैंक्स में कन्वर्ट करना शुरू किया। तो यहाँ पे आप देखेंगे अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट के बारे में, यहाँ पे unregulated non bank financial intermediaries हैं, ऐसी फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज जो बैंक भी नहीं है और रेगुलेट भी नहीं करती। इसके अलावा चिट फंड का कॉन्सेप्ट आप देखेंगे, चिट फंड को सरकार रेगुलेट करती है अब। देन निधि, निधि एक साउथ इंडिया में कॉन्सेप्ट होता है जो अपने सिर्फ मेंबर्स को ही फंडिंग करती है, ठीक है। जैसे आप, आप देखेंगे कैथोलिक सीरियन बैंक है, ये सारे जो है निधि ऑपरेट होते हैं एक तरह से, यानी जो इनके मेंबर्स होते हैं बस उन्हीं को पैसा दिया जाता है। अगर आप और मैं और हम 10-15 लोग मिलके एक निधि बना लें तो निधि में हम सब कुछ पैसा डालेंगे, तो वो पैसा लोग अब हम 15 लोगों में से अपनी अपनी ज़रूरतों के हिसाब से लोन पे लेते रहेंगे और जब जब पूरा करना होगा तो वापस वो पैसा डाल देंगे इंटरेस्ट समेत। फिर किसी और को ज़रूरत है उसने ले लिया, फिर उसने वापस कर दी ई एम आईज़ के थ्रू, फिर किसी और ने ले लिया। तो निधि एक तरह से एक कोऑपरेशन का सिस्टम होता है जिसमें लोग एक दूसरे के फाइनेंशियल नीड्स को पूरा करते हैं। तो ये साउथ इंडिया में काफ़ी चलता है। लोन कंपनीज स्टैब्लिश की गई जिन्हें रेगुलेट किया जाता है। इंटरेस्ट रेट देखो प्रॉब्लम क्या होती है अनऑर्गेनाइज सेक्टर के साथ कि इनके इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो यही साहूकार का का प्रॉब्लम है कि साहूकार लोग पैसा तो देते हैं किसानों को, लेकिन इतना ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, इतना ज़्यादा ब्याज लेते हैं कि कभी किसान वापस नहीं कर पाता। और इसी के चलते बहुत सारे जो गरीब लोग होते हैं वो डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। वो एक लोन चुकाने के लिए, एक उधार चुकाने के लिए दूसरा उधार लेते हैं, उसको चुकाने के लिए तीसरा लेते हैं और जीवन भर कभी भी वो उधार नहीं चुका पाते। एक्सप्लॉइटेटिव है नेचर, देखो जैसा मैंने बताया गवर्नमेंट इसको रेगुलेट नहीं करती लेकिन रिकॉग्नाइज करती है। सरकार भी जानती है कि ये बहुत एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम है, उसके बावजूद भी सरकारें जो हैं वो फॉर्मल सिस्टम में किसान को क्रेडिट लेने की बात करती हैं। वो कोशिश करती हैं कि किसान केसीसी, किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू, वेरियस नॉर्म्स के थ्रू फॉर्मल सेक्टर से लोन को उठाए।
देखो, इससे इकोनॉमी को कोई बेनिफिट नहीं होता, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ जो सारा प्रॉफिट्स होता है वो साहूकार लोग ले जाते हैं। तो कहते हैं कि अनऑर्गेनाइज मनी मार्केट से कोई बेनिफिट नहीं होता, बट हाँ छोटे छोटे लोन्स जो हैं जो इकोनॉमी को मिलने लग जाते हैं। ये चिट फंड को हम और डिटेल में आगे भी पढ़ेंगे जब हम फाइनल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ेंगे। तो चिट फंड जो है वो गवर्नमेंट ने अब रेगुलेट करने की बात की है, ठीक है। तो चिट फंड होता क्या है समझ लेते हैं। चिट फंड एक तरह की एक तरह की स्कीम होती है जो गवर्नमेंट अलाउ करती है, रेगुलेट करती है। अब चिट फंड में क्या होता है कि लोग मिलके पैसा इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। अब आप कमेटी सिस्टम अगर आप नॉर्थ इंडिया की जानते होंगे तो वही होता है कि दस पंद्रह लोगों ने मिलके एक एक लाख रुपए देने की बात कही है ना। हम लोग एक एक लाख रुपए डालेंगे तो पंद्रह लाख रुपए हो जाएंगे। अब पंद्रह लाख रुपए में लोग क्या कर सकते हैं, इसको इंटरेस्ट पे उठा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये चिट फंड वर्क करता है। इस चिट फंड को बहुत डिटेल में हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे क्योंकि वहाँ की रिक्वायरमेंट है। आगे बढ़ते हैं, एक और कॉन्सेप्ट आता है इंडिजिनस बैंकर्स का। तो इंडिजिनस बैंकर्स क्या होते हैं ये भी एक बार समझ लेते हैं। ये भी अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट का पार्ट है। ये डिपॉजिट्स लेते हैं, ठीक है, ये मनी लेंड करते हैं इंडिविजुअल कैपेसिटी में अपने प्राइवेट फंड से, यानी जो लोकल बैंकर्स होते हैं जिन्हें बैंक का लाइसेंस नहीं मिला होता लेकिन बैंकिंग के काम ये लोग कर रहे होते हैं, ठीक है। सरकारें इन्हें अलाउ करती हैं क्योंकि ये लोगों की क्रेडिट डिमांड को मीट करते हैं। किसी को पैसे की ज़रूरत है, बैंक उसे लोन नहीं दे रहा, तो वो जाके इंडिजिनस बैंकर से लोन ले सकता है। उसमें आप देखेंगे गुजराती श्रॉफ्स जो हैं बहुत फेमस हैं, कोलकाता मुंबई में इस तरह के बहुत सारे इंडिजिनस बैंकर्स हैं। मुल्तानी शिकारपुरी श्रॉफ्स हैं, मुंबई कोलकाता नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में आपको ये लोग मिलेंगे। और मारवाड़ी कायस हैं, ये सारे लोग इंडिजिनस बैंकर्स होते हैं जिन्हें आप साहूकार कहते हैं ना, हम अपने नॉर्थ इंडिया में इनको साहूकार भी कहते हैं। फिर चेन्नई में इन्हें चेट्टियार कहा जाता है। तो ये सारे लोग एक तरह से बहुत ज़्यादा अमीर साहूकार होते हैं जो अपने पैसे को, अपने इंडिविजुअल पैसे को लोगों में बांटते हैं, उनको लोन पे देते हैं, ब्याज पे देते हैं और जो भी रिटर्न आता है उससे ये लोग अपना बिजनेस चलाते हैं। इसी तरह से मनी लेंडर्स का कॉन्सेप्ट भी बहुत पुराना है। देखो वो जो चेट्टियार्स वगैरह थे वो इंडिजिनस बैंकर्स कहे जाते हैं क्योंकि वो खानदानी ये काम करते आ रहे हैं लंबे समय से। मनी लेंडर आप और मैं हो सकते हैं, अगर हमारा एक खानदानी बिजनेस नहीं है तो मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा पैसे हैं, मैंने लोगों को लोन पे देने शुरू कर दिए। बैंकिंग सिस्टम से बाहर मैं वर्क कर रहा हूँ तो मैं जो भी लोन जिसकी जैसी ज़रूरत है उसको वैसा इंटरेस्ट पे मैं पैसा दे रहा हूँ। मुझे पता है सामने वाला बहुत ही ज़रूरतमंद है, वो मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट भी दे देगा तो मैं उससे बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट इंटरेस्ट मांग लूँगा। मुझे लगता है नहीं सामने वाले की ज़रूरत ज़्यादा है, कम इंटरेस्ट पे मैं उसे पैसा दे दूँ, तो वो मेरे ऊपर है। तो ये लोकलाइज्ड फॉर्म है मनी मार्केट की। मनी लेंडर्स एक्सप्लॉयटेशन बहुत करते हैं, सब जानते हैं, और ये अपनी इनकम इसी तरह से बनाते हैं। जैसे मेरे पास स्पेयर पैसा है, मैंने उसको इलाके पे, अगर आपने नॉर्थ इंडिया में वर्ड सुना होगा, ब्याज पे इलाके पे दे दिया, तो इस तरह से मैं अपनी अर्निंग्स कर सकता हूँ। ये नॉन प्रोफेशनल मनी लेंडर्स होते हैं या फिर सब्सिडरी बिजनेस वाले होते हैं। तो इस तरह का काम कोई भी कर सकता है, इससे सरकार से कोई लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं, बस आपके पास पूंजी होनी चाहिए, कैपिटल होनी चाहिए इस काम को करने की।
अब अनऑर्गेनाइज मार्केट के साथ प्रॉब्लम क्या है, देखो क्यों अनऑर्गेनाइज मार्केट हमारी चल रही है अभी भी, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि मनी मार्केट इंडिया में बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं हुई थी, पेनिट्रेशन नहीं हुआ ऑर्गेनाइज सेक्टर का। जैसा मैंने आपको बताया कि किसान अगर बैंकों से लोन नहीं ले पा रहा तो वो कहाँ जाए, तो सरकारें कहती हैं कि कोई बात नहीं, बैंक से नहीं ले पा रहे हो, बैंक के पास पैसा नहीं है तो साहूकारों से ले लो, साहूकार आपसे ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे, बस यही प्रॉब्लम है। तो इसलिए सरकारें जो हैं वो अनऑर्गेनाइज मनी मार्केट को बंद नहीं करती। उन्हें भी पता है कि अनऑर्गेनाइज मनी मार्केट एक पैरेलल सिस्टम बन चुका है बैंकिंग सेक्टर के। वो सारे छोटे छोटे लोन्स जो बैंक नहीं पूरे कर पाते, जैसे बच्चे की शादी करनी है, ठीक है, बैंक में जाके इस बात का तो लोन मिला मिलेगा नहीं कि घर में शादी है, ठीक है, बेटे की शादी करनी है, बेटे की शादी करनी है, तो ये सारे लोन कौन देगा? ये सारे लोन आपको साहूकार दे देगा। तो इसलिए सरकारें भी जानती हैं कि अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट भी उतना ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इकॉनमी का जितना ऑर्गेनाइज सेक्टर है। कहते हैं कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर से अभी हमने पढ़ा इकॉनमी को कोई बेनिफिट नहीं मिलता, पर ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट या ये इंडिजिनस बैंकर साहूकार लोग किसी तरह का कंज्यूमरिज्म को तो बढ़ावा देते ही हैं। जब लोग इनसे पैसा लेके खर्चा करते हैं तो वो मार्केट से प्रोडक्ट्स ही खरीदते हैं, तो कहीं ना कहीं मार्केट में पैसा वापस जाता है। वो बात अलग है कि इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा है, तो अब वो पर्सन की ज़रूरत के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको कहाँ से लोन लेना है या उसकी क्रेडिट अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो यही एक रीज़न है कि नीड बेस्ड बोरोइंग है, रेस्ट्रिक्टिव सिस्टम है लेंडर्स का, बैंक सबको लोन नहीं देते। जैसे मैंने आपको बताया कि बच्चे की शादी का लोन लेना है, बेटे की शादी करानी है, कोई जाके बोले बैंक से लोन दे दो, तो इस तरह का कोई प्रोविज़न नहीं है बैंक में लोन देने का। तो ये सारे लोन जो हैं वो सिर्फ साहूकार लोग ही दे सकते हैं। तो इसीलिए सरकार जो है अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट को नहीं हटाती है। नाइनटीन एटीज़ के बाद से ऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट को शुरू किया गया। हमने देखा कि नाइनटीन एटीज़ के बाद से ऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट पर फोकस किया गया। इसमें आठ इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं इंपॉर्टेंट जो हमें पढ़ने हैं। Treasury bill, certificate of deposit, repo and reverse repo, commercial paper, commercial bill, call money market, money market mutual fund और कैश मैनेजमेंट बिल। ये आठ तरह के इंस्ट्रूमेंट्स हमें यहाँ पे पढ़ने नेसेसरी हैं। आगे देखते हैं ट्रेजरी बिल के बारे में। ट्रेजरी बिल जैसा कि देखो नाम सजेस्ट करता है, 1986 से हम इसको यूज़ में लेके आए। ये सेंट्रल गवर्नमेंट यूज़ करती है शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी को मीट करने के लिए। इसका पीरियड क्योंकि ये एक मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है तो 364 डेज से नीचे होता है। होता है क्या आइडिया, देखो अगर गवर्नमेंट को शॉर्ट टर्म लोन्स चाहिए होते हैं तो वो ट्रेजरी बिल को रेस करके ले सकती है। ट्रेजरी बिल में गवर्नमेंट एक इंटरेस्ट रेट बता देती है, डिस्काउंटेड प्राइस बता देती है, उस प्राइस पे इसको बेचा जाता है। और इससे क्या होता है कि गवर्नमेंट के शॉर्ट टर्म मनी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो जाती है। जैसे आप ये देख रहे हैं कि गवर्नमेंट प्रीमियम प्राइस बॉन्ड्स ये 1963 के हैं, ठीक है, तो बॉन्ड्स जो होते हैं वो लॉन्ग टेन्योर के लिए होते हैं, ट्रेजरी बिल्स जो होते हैं वो शॉर्ट टेन्योर के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब 86 के बाद से आपने देखा गवर्नमेंट इसको बहुत ज़्यादा यूज़ में लेके आई है, सेंट्रल गवर्नमेंट यूज़ कर रही है। शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी याद रखने वाली बात है। अच्छा, बैंक्स के लिए ना एक इन्वेस्टमेंट एवेन्यू बन जाता है। बैंक्स जो हैं, अगर बैंक्स के पास सरप्लस मनी है तो वो ट्रेजरी बिल्स में इन्वेस्ट कर देते हैं, सरकार को पैसा मिल जाता है, बैंक्स को इंटरेस्ट मिल जाता है, पैसे पे प्रॉफिट मिल जाता है। अब इससे C R R S L R conditions भी बैंक की टाइम टू टाइम पूरी होती रहती हैं। इसको पढ़ेंगे हम, C R R S L R conditions को हम डिटेल में पढ़ेंगे बैंकिंग के चैप्टर में। तो ये ट्रेजरी बिल एक तरह से गवर्नमेंट के लिए मनी रेजिंग इंस्ट्रूमेंट हो गया शॉर्ट टर्म के लिए, और बैंक्स के लिए इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट हो गया। इसके अलावा सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स होते हैं। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स क्या होते हैं? ये भी एक तरह के मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो डीमैट फॉर्म में, मतलब नॉन यानी डिजिटल फॉर्म में इशू किए जाते हैं। इनको आप प्रोमिसरी नोट भी कहते हैं, यानी आपने बैंक से एक सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट खरीदा, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से खरीदा। अब ये सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट क्या कहेगा कि छः महीने बाद मुझसे आप पाँच परसेंट इंटरेस्ट पे रिटर्न ले जाना, ठीक है। आपने बैंक को सौ रुपये का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बैंक से खरीदा, कुछ इस तरह का है। सौ रुपये का सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आपको मिला पचानवे रुपये में, डिस्काउंटेड प्राइस पे मिला। अब बैंक ने आपसे कहा जब छः महीने बाद आओगे तो मुझसे सौ रुपये ले जाना, ठीक है। तो ये होते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। ये डिस्काउंट वैल्यू पे इशू किए जाते हैं, ठीक है। बैंक्स इनको इशू करती है। ये फ्लोटिंग रेट बेसिस पे भी होते हैं, ये फिक्स रेट बेसिस पे भी होते हैं, वो डिपेंड करता है। लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं, इसमें इन्वेस्ट करने से रिटर्न मिलता है और बैंक्स को पैसा मिल जाता है, कैपिटल मिल जाती है। तो मैच्योरिटी पीरियड जो होती है वो बैंक्स अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकता है, कम से कम सात दिन के लिए होते हैं और एक साल से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो याद रखना ये होते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। इसके अलावा जो दूसरी चीज़ है वो है रेपो और रिवर्स रेपो। ये भी मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है। ये लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी का भी पार्ट है, लैफ का भी पार्ट है। तो रेपो और रिवर्स रेपो को भी एक बार डिटेल में देख लेते हैं। ये बेसिकली अगर आप देखेंगे आरबीआई का 1934 का एक्ट, उसमें लिखा है कि रेपो क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू बोरोइंग की जा सकती है फंड्स की, सिक्योरिटीज ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की, ठीक है। तो आरबीआई उनके बिहाफ पे ये काम करेगा, ये चीज़ यहाँ पे मेंशन है। अच्छा, इसमें पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं, कौन इनमें इन्वेस्ट कर सकता है? कैश बोरोवर्स होते हैं, आप देखेंगे कैश लेंडर्स होते हैं, investment banks, hedge funds, mutual funds, ठीक है। अब तो प्राइवेट लोगों को भी कहा गया है कि आप भी इंडिविजुअल कैपेसिटी में आरबीआई के थ्रू इसको खरीद सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि कौन खरीद रहा है, कौन इसको बेच रहा है। अब रेपो रेट को बेसिकली हम देख लेते हैं कि कैसे ये फंक्शन करता है, क्या होता है एग्जैक्टली रेपो रेट, ठीक है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट की जो सिक्योरिटीज़ का सेल परचेज होता है उसके लिए एक रेट फिक्स किया जाता है, उसी को हम कहते हैं रेपो, रिवर्स रेपो का कॉन्सेप्ट। अब रेपो को पढ़ते हैं क्या होता है एग्जैक्टली। देखो आरबीआई बैंक कहता है कि मुझे कुछ पैसे की ज़रूरत है, आरबीआई कहता है ठीक है मैं दे दूंगा। आरबीआई कहता है लेकिन ऐसे नहीं दूंगा, ठीक है मैंने आपको ऐसे पैसे दे दिए आप लेके भाग गए, मुझे इसके बदले में कोई सिक्योरिटी कोलेटरल तो दो। अब बैंक ने ये सिक्योरिटी कोलेटरल कहाँ से लिया हुआ था? हमने देखा था ट्रेजरी बिल्स में इन्वेस्ट किया हुआ था बैंक ने, बैंक के पास कुछ सिक्योरिटीज थी, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज थी, कुछ कोलेटरल चीज़ें हैं। तो बैंक ने कहा ठीक है आप मुझे ये आप मेरे से सिक्योरिटी कोलेटरल ले लो और मुझे इसके बदले में आप पैसा दे दो, 20 करोड़ की सिक्योरिटीज मैं आपको सरकारी दे देता हूँ, बदले में आप मुझे पैसा दे दो। अब जब इसके ऑपोजिट होता है, ऑपोजिट क्या होता है, बैंक्स के पास सरप्लस कैश होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कैश होता है। अब आरबीआई को मार्केट से लिक्विडिटी को सक करना होता है, आरबीआई चाहती है कि मार्केट से हम लिक्विडिटी को बाहर निकालें, यानी मार्केट में पैसा कम करें। तो आरबीआई क्या कहेगा, बैंक को कहेगा लो 20 करोड़ की सिक्योरिटीज रख लो, इस सिक्योरिटीज पे इंटरेस्ट मिलेगा और इसके बदले हमसे हमें पैसे दे दो, ठीक है। तो आरबीआई क्या करेगा, मार्केट से एक्सेस फंड निकाल लेगा और बदले में सिक्योरिटीज कोलेटरल्स जो है वो दे देगा। तो ये होता है repurchase option and reverse repo. तो ये दो तरह की चीज़ें हो गई। एक आपका हो गया रीपर्चेज ऑप्शन या रेपो, ये क्या होगा, एक मार्केट मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट होगा जो शॉर्ट टर्म कोलेटरल बोरोइंग के लिए बैंक्स यूज करते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यूज करते हैं। कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता ही दिया है कि बैंक ए ने लोन लिया 100 करोड़ का आरबीआई से एक दिन के लिए। अब एक दिन के लिए उसने अपने गवर्नमेंट बॉन्ड्स आरबीआई पे रख दिए 100 करोड़ के, और एक दिन बाद जब उसने वापस करे 100 करोड़ रुपए प्लस एक दिन का इंटरेस्ट, ठीक है, जो भी रेपो रेट होगा परसेंट का, उसका एक दिन का इंटरेस्ट कैलकुलेट करके बैंक आरबीआई को दे देगा और आरबीआई अपनी आरबीआई बैंक की सिक्योरिटीज बैंक को लौटा देगा। तो रेपो क्या एक मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है जो लेंडिंग, बोरोइंग और सेल परचेज दोनों ही एक साथ कर रहा होता है। ये बात याद रखना कि इसमें लेंडिंग, बोरोइंग भी होती है और सिक्योरिटीज की सेल परचेज भी हो रही होती है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे डबल ट्रांजेक्शन्स चलते हैं। अब इंटरेस्ट रेट जिसमें आरबीआई बोरो करेगा बैंक से, उसको आप बोलेंगे रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। जब आरबीआई ने बैंक से कोई पैसा उठाया तो उसको हम क्या बोलेंगे कि वो एक रिवर्स रेपो है। अभी हमने उस कॉन्सेप्ट को देखा। रिवर्स रेपो यूजुअली देखो आरबीआई को पैसे की जरूरत नहीं पड़ती है, आरबीआई सिर्फ रिवर्स रेपो का इस्तेमाल इसलिए करता है जिससे कि वो एक्सेस मनी खींच पाए बैंकों से। तो ये बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। अच्छा, रिवर्स रेपो रेपो को हम एक बार फिर से डिटेल में पढ़ेंगे जब हम बैंकिंग को पढ़ रहे होंगे। तो यहाँ पे जितना मेंशन है उतनी चीज़ें यहाँ बता रहा हूँ, जो जो आपकी बहुत एलेबोरेट मैनर में उसको हम आगे देखेंगे। तो बैंक्स भी कई बार एक्सेस मनी होता है बैंक के पास, बैंक को लगता है देखो एक्सेस मनी को कहाँ रखें। अब बैंक के पास 200 करोड़ रुपए कैश फालतू पड़ा हुआ है, बैंक सोचता है अगर मार्केट में देंगे तो वापस नहीं आएगा, एनपीए बहुत हो रहे हैं आजकल, तो चलो आरबीआई को दे देते हैं।
आरबीआई यूजुअली बैंक से हमेशा रिवर्स रेपो में पैसे लेने में इंटरेस्टेड नहीं होता, वो तभी लेता है जब मार्केट में मनी सप्लाई को उसको कंस्ट्रेन करना होता है, ठीक है। अब रोज़ रोज़ अगर बैंक को लग रहा है कि मार्केट में अगर हम पैसा दें तो मार्केट छः परसेंट इंटरेस्ट दे रही है हमें, आरबीआई को दें तो आरबीआई साढ़े तीन परसेंट इंटरेस्ट दे रहा है, पर आरबीआई की तो गारंटी आरबीआई तो वापस देगा ही देगा। तो बैंक सारे पैसे लेके भाग जाते हैं आरबीआई के पास। आरबीआई कहता है हमारे पास मत आओ, फालतू पैसा है, ज़्यादा पैसा तो मार्केट में इन्वेस्ट करो, क्योंकि देखो बैंक्स क्या हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या हैं, बैकबोन है इकोनॉमी की। अगर वो सारा पैसा आरबीआई को दे देंगे, एक्सेस मनी, उनके पास फालतू एक्सेसिव मनी पड़ा हुआ है और वो सब आरबीआई को दे देंगे तो बाकी मार्केट में फिर क्या देंगे। आरबीआई रिवर्स रेपो को डिस्करेज करता है, ये बात ध्यान रखना। इसलिए हमेशा रेपो रेट जो है वो रिवर्स रेपो रेट से ज़्यादा होता है। अगर रेपो रेट चार परसेंट चल रहा है तो आपको रिवर्स रेपो रेट साढ़े तीन परसेंट, तीन पर, तीन पॉइंट पचहत्तर, तीन साठ दिखेगा। हमेशा आरबीआई रिवर्स रेपो को नीचे रखता है। जितना ज़्यादा रिवर्स रेपो वो नीचे रखेगा उतने बैंक डिस्करेज होंगे आरबीआई को पैसे देने से। हाँ, जब एक्सेस मनी है मार्केट में, आरबीआई को लग रहा है इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है, तो फिर तो वो रिवर्स रेपो का इस्तेमाल करेगा। तो यूजुअली रिवर्स रेपो को सिर्फ इन्फ्लेशन कंट्रोल के लिए यूज़ किया जाता है। अदरवाइज आरबीआई हमेशा बैंक्स को कहता है अगर एक्सेसिव मनी है तो ढंग से लेंडिंग करो, सोच समझ के लोगों को पैसा दो। ऐसा नहीं किसी को भी दे रहे हो कि आप के पास विजय माल्या उसको भी दे दिया, आपके पास नीरव मोदी आया उसको भी दे दिया, सबको नहीं देना है। जो लोग आपको लगता है बैकग्राउंड चेक करो, कोलेटरल लो, ठीक है। जिसके पास कोई आपसे बीस करोड़ का लोन लेके जा रहा है, उस वो आपको तीस करोड़ की कोलेटरल की प्रॉपर्टी दे रहा है, तो फिर तो उसको ज़रूर दो, क्यों रोक रहे हो? तो कम से कम सेन लेंडिंग करो, ठीक है। अब इसके अलावा उर्जित पटेल कमेटी ने एक और रेपो को इंट्रोड्यूस किया था, ये भी हम इसको आगे फिर से पढ़ेंगे, term repo, term reverse repo. ये बेसिकली हमने देखा रेपो क्या होता है, रेपो एक दिन के लिए होता है, रिवर्स रेपो को लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए बनाया गया, ठीक है, सात दिन, चौदह दिन, अट्ठाईस दिन, तो इसको भी टर्म रेपो कहा जाता है। ये लंबी अवधि के रेपो रेट पे बोरोइंग होती है। अब इसका इंटरेस्ट रेट हमेशा रेपो से ऊपर होता है। देखो मैंने आपको बताया जैसे जैसे लोन की अवधि, जैसे जैसे लोन का ड्यूरेशन, टेन्योर बढ़ता जाएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ता जाएगा। अब रेपो रेट में तो आरबीआई को पता है बैंक एक से दो दिन में, ओवरनाइट मनी भी होता है ना, एक से दो दिन में पैसा लौटा देगा, तो बहुत कम इंटरेस्ट पे बैंकों को पैसा दिया जाता है। लेकिन जब बैंकों को ज़्यादा टाइम चाहिए होता है पैसा लौटाने में तो आरबीआई इंटरेस्ट रेट भी बढ़ा देता है। तो टर्म रेपो ऑक्शन के थ्रू होता है, सबको नहीं दिया जाता, ऑक्शन लगाया जाता है, जो सबसे ज़्यादा बोली लगाता है उसको टर्म रेपो में पैसा मिलता है। टर्म रेपो में कोशिश ये की जाती है, यूजुअली बैंक्स टर्म रेपो में तब जाते हैं जब उनके पास लिक्विडिटी क्रंच लंबा होता है। वैसे माना जाता है कि एक दो दिन का लिक्विडिटी क्रंच होता है वो आरबीआई से निपट जाएगा, लेकिन लंबा क्रंच है तो फिर इसलिए ऑक्शन का कॉन्सेप्ट होता है, ज़्यादा इंटरेस्ट रेट होता है।
और उसमें भी कोलेट्रल्स जो हैं या सिक्योरिटीज़ जो हैं आरबीआई को देनी पड़ती हैं। तो बैंक अगर 28 दिन के लिए पैसा ले जा रहा है तो रेपो से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे उसको मिलेगा, पहली बात। दूसरी बात, उतने की सिक्योरिटी फिर भी देनी पड़ेगी। देखो याद रखना, ये होता कोलेट्रल ही है। कोलेट्रल का मतलब है बदले में कुछ दिया, मैंने आपको लोन दिया, बदले में आपने मुझे घर के कागजात दे दिए, तो ये होती है कोलेट्रलाइज्ड लोन टेकिंग प्रोसेस या कोलेट्रलाइज्ड लेंडिंग एंड बोरोइंग। तो ये ज़रूरी होता है क्योंकि लोन ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए होता है, इसलिए रेपो रेट से ज़्यादा टर्म रेपो का रेट रखा जाता है। अब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पढ़ लेते हैं, रिवर्स रेपो और रेपो को इन्फ्लेशन कंट्रोल में कैसे यूज़ किया जाता है। देखो रिवर्स रेपो रेट कम होता है, ठीक है, मार्केट से एक्सेस लिक्विडिटी निकालने के लिए होता है। रेपो के केस में रेट ज़्यादा होता है रिवर्स के कंपैरिजन, ये भी लिक्विडिटी रेगुलेशन के लिए होता है और इन्फ्लेशन रेगुलेशन के लिए होता है। तो दोनों केसेस में आरबीआई जो है रेगुलेशन को कर सकती है। अगर रेपो रेट बढ़ जाएगा, लेटेस्ट से आज रेपो रेट, अभी आपने कोविड के टाइम पे देखा रेपो रेट लीस्ट हो गया, बहुत कम ले जाया गया, तीन साढ़े तीन परसेंट तक ले जाया गया। इससे क्या होगा, जितना कम रेपो रेट होगा उतने ज़्यादा बैंक्स बोरोइंग कर सकते हैं, ठीक है, और उस पैसे को लेके मार्केट में दे सकते हैं या अपनी डे टू डे क्रंच को पूरा कर सकते हैं। दूसरी बात, एक बात और है कि रेपो रेट से इंटरेस्ट रेट भी डिराइव होते हैं मार्केट के, इसको हम आगे बढ़ेंगे कैसे होते हैं। तो इसीलिए जो रेपो रेट होता है हमेशा इंटरेस्ट रेट उसके आसपास उसके तीन चार परसेंट ऊपर, ढाई परसेंट ऊपर ही आपको दिखता है। तो अभी क्या कोविड का टाइम है, आरबीआई ने रेपो रेट को लीस्ट बहुत कम कर दिया है, इससे मार्केट में इंटरेस्ट रेट भी आप देख रहे हैं काफ़ी कम चल रहे हैं। तो अगर आरबीआई रेपो रेट को बढ़ा देती है तो उससे क्या होता है, लोग कम बोरोइंग करते हैं, डिस्करेज होते हैं, मार्केट में मनी सप्लाई रुक जाती है और इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाती है। अभी डिसइन्फ्लेशन चल रही है, डिफ्लेशन चल रही है, मार्केट में पैसा नहीं है, आरबीआई रेपो रेट को कम कर देगी, मिनिमलिस्टिक कर देगी। जब कम कर देगी तो इंटरेस्ट रेट भी कम हो जाएगा, इंटरेस्ट रेट कम होगा, मनी सप्लाई भी बढ़ेगी। इसके साथ साथ हम C R R S L R को भी पढ़ेंगे, ये प्रोसेस साथ में काम करते हैं। तो ये अगले चैप्टर का पार्ट है। तो इंक्रीज होगा मनी सप्लाई और इन्फ्लेशन भी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। इसके बाद जो टर्म हमें पढ़ना है वो है कमर्शियल पेपर्स। कमर्शियल पेपर देखो, जब हमने ट्रेजरी बिल्स देखे थे, ट्रेजरी बिल्स सरकारी होते हैं, ऐसे ही कमर्शियल पेपर प्राइवेट कंपनीज के होते हैं। जैसे मैं और आप अगर मार्केट से, हमें एक कंपनी है रिलायंस है, रिलायंस को मार्केट से पैसा उठाना है तो वो कमर्शियल पेपर इशू कर देगी। जैसे सरकार ट्रेजरी बिल इशू कर देती है, ऐसे ही तीन सौ थ्री सिक्सटी फोर डेज से कम अवधि के कमर्शियल पेपर्स को इशू कर दिया जाता है। अब कमर्शियल पेपर क्या होते हैं, शॉर्ट टर्म डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक साल से कम अवधि के होते हैं। ये अनसिक्योर्ड मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट होते हैं। अनसिक्योर्ड मतलब रिलायंस आपके पास आई, बोली मेरे को पाँच सौ रुपये दे दो, ठीक है, एक साल के बाद या दस महीने के बाद आपको आठ परसेंट इंटरेस्ट दूंगा पाँच सौ रुपये पे। अब ये कैसे होगा? रिलायंस ने आपको एक कमर्शियल पेपर पकड़ा दिया पाँच सौ रुपये का, आपने रिलायंस को पाँच सौ रुपये दे दिए। अब आप दस महीने बाद गए रिलायंस के बाद पास, रिलायंस ने पाँच सौ रुपये आपके वापस कर दिए कमर्शियल पेपर लेके, प्लस जो भी इंटरेस्ट रेट हमने फिक्स किया था वो मिलेगा। कमर्शियल पेपर अनसिक्योर होते हैं, ये बात याद रखना। दस महीने के बाद अगर रिलायंस आपको मना कर देता है या कोई कंपनी आपको मना कर देती है, जाओ नहीं है पैसे, जो करना है कर लो, आप कुछ नहीं कर सकते। ये एक तरह का प्रोमिसरी नोट होता है। ये नाइनटीन नाइन्टीज से ही शुरू कराया गया था, क्योंकि देखो प्रॉब्लम क्या थी, जो इंडस्ट्रीज थी उनके पास बैंक्स के लोन्स नहीं मिल पा रहे थे उनको, क्योंकि बैंक्स के पास पैसा नहीं था नाइन्टीज तक। अब बैंक उनको लोन नहीं दे पा रहे थे, वो ग्रोथ नहीं कर पा रही थी। जो एफडीआई भारत में आने की बात हो रही थी, जो प्राइवेटाइजेशन लिबरलाइजेशन की बात हो रही थी, वो तो काम ही नहीं कर पाती। इसलिए गवर्नमेंट को लगा नहीं कमर्शियल पेपर, बैंकिंग सेक्टर में कमर्शियल पेपर होना ज़रूरी है, आरबीआई ने इसको अलाउ किया। तो ये सात दिन से लेके एक साल तक के लिए इशू किया जा सकता है। ये यूजुअली बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस जो हैं वो अपने शॉर्ट टर्म पैसे की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, शॉर्ट टर्म रिसीवेबल्स के लिए, शॉर्ट टर्म मनी क्रंच को पूरा करने के लिए इशू करती हैं। अब अच्छा, ऐसे ही सब नहीं इशू कर सकती। आप रिलायंस के कमर्शियल पेपर में क्यों इन्वेस्ट करोगे? कुछ भाई गारंटी भी तो होनी चाहिए ना। कह ही तो रहा है कि हाँ, एक कंपनी कह रही है कि मैं आपको दस परसेंट रिटर्न दूंगी, क्या उसका पुराना ट्रैक रिकॉर्ड ठीक है? चेक तो करना पड़ेगा। उसने पहले भी जब जब मार्केट से पैसा उठाया, लोगों का पैसा लौटाया नहीं लौटाया। इसके लिए क्या होता है, क्रेडिट रेटिंग मिलती है इनको। इसको हम और आगे फिर डिटेल में पढ़ेंगे। देखो eleven chapter, twelve chapter, thirteen chapter बहुत कनेक्टेड है, तो इसी तरह से इसको पढ़ा जाएगा। अब क्रेडिट रेटिंग होती है। अब क्रेडिट रेटिंग क्या होती है कि कंपनी को क्रेडिट रेटिंग मिलती है। अब आप जाएंगे कंपनी के बॉन्ड्स की अगर आप बात करें तो कंपनीज के बॉन्ड्स को या कंपनीज के कमर्शियल पेपर को ऐसे रेटिंग दी जाती है, ट्रिपल ए क्लास बॉन्ड है, ए बी प्लस बॉन्ड है, ठीक है। जो कहा जाता है जो ट्रिपल ए बॉन्ड होते हैं वो बेस्ट बॉन्ड होते हैं, ठीक है। यूजुअली वो सरकारी बॉन्ड्स होते हैं या बहुत हाई ग्रेड कंपनी के बॉन्ड्स होते हैं। बाकी बॉन्ड्स हैं, ए बी बॉन्ड दे दिया, ए बी प्लस बॉन्ड दे दिया, तो ये सब क्रेडिट रेटिंग होती है। ये क्रेडिट रेटिंग आरबीआई ने कहा बहुत ज़रूरी है, गुड क्रेडिट रेटिंग बहुत ज़रूरी है। अगर किसी कंपनी की क्रेडिट रेटिंग अच्छी है तभी आप उसके बॉन्ड खरीदिए या उसके कमर्शियल पेपर्स खरीदिए। तो यही यहाँ पे बात है। अब ये रेटिंग करने वाली एजेंसीज बहुत सारी हैं, क्रिसिल है, एकरा है, इसको भी हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। तो यही कमर्शियल रेट पेपर को रेटिंग देती हैं, रेटिंग देख के लोग उसमें इन्वेस्ट करते हैं। सिमिलर लाइंस पे एक कमर्शियल बिल्स भी होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन रहती है कमर्शियल पेपर और कमर्शियल बिल में क्या डिफरेंस है। देखो कमर्शियल बिल भी एक तरह का इंस्ट्रूमेंट ही होता है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है, शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए होता है। ये होता क्या है, ये एक तरह से फाइनेंसिंग ऑफ इनवॉइसेज होती हैं। Let us से रिलायंस ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कोई प्रोजेक्ट के चलते स्टेशनरी सप्लाई की या कोई भी इक्विपमेंट सप्लाई की है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोसेस है कि भाई हम आपको नब्बे दिनों में पेमेंट करते हैं। अब कंपनी को कैश क्रंच है, ठीक है। अब उसको क्या लगता है कि भाई सौ दिन अब कौन वेट करेगा, मुझे और आगे के ऑर्डर्स भी पूरे करने हैं। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिल को लेके, कमर्शियल बिल को लेके वो गई एसबीआई के पास, बोले यार मेरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से पैसे आने, ठीक है, नब्बे दिन के बाद आएंगे। एसबीआई बोलेगा कितने हैं, बोलते बीस करोड़ रुपए हैं। एसबीआई बोलता है ठीक है हमें दो परसेंट शॉर्ट पे ये दे दो। रिलायंस मान जाएगा, रिलायंस कहेगा ठीक है आप मुझे बीस करोड़ के दो परसेंट कम दे दो और अपना आप बाद में बैंक और गवर्नमेंट सेटल करते रहना। तो इसके इसको कहते हैं कमर्शियल बिल्स। कमर्शियल बिल का जो प्रोसेस होता है उसमें जो फाइनेंस, जो इनवॉइसेज होती हैं जो कंपनीज रेस करती हैं, ठीक है, बैंक्स इनको फाइनेंस कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ये सबको फैसिलिटी नहीं मिलती, ये कुछ ट्रस्ट वर्दी ट्रस्टेड कंपनीज को ही मिलती है। अब ऐसे मैंने भी इस तरह का कोई इनवॉइस बना लिया एबीसी पर्पस से, ठीक है, मैं जाके बैंक को बोलूँ यार उस पर्सन के पैसे देने हैं मुझे, उस पर्सन से मुझे पैसे लेने हैं सौ रुपये, आप मुझे पचानवे रुपये दे दो, उससे सौ रुपये की उगाही करते रहना, ठीक है। तो बैंक ऐसे सबको कमर्शियल बिल सबके फाइनेंस करके नहीं देती है। इसमें क्या होता है, जो ट्रस्टेड कंपनीज होती हैं और जो ट्रस्ट वर्दी एजेंसीज होती है, इससे सर, बैंक को भी पता है ना सरकार से पैसा आना है रिलायंस को, तो गवर्नमेंट कहाँ जाएगी, गवर्नमेंट अपने बिल को पूरा करेगी, नब्बे दिन में करेगी। गवर्नमेंट का प्रोसेस है कि चार सेक्शन से बिल जाएगा, अकाउंटिंग से जाएगा, फिर ऑडिट होगा, फिर जाके पेमेंट होगी, फिर चेक बनेगा, पेमेंट रिलीज होगी। तो इसके केस में रिलायंस जो है बैंक से एक डिस्काउंटेड पैसा ले सकता है और बैंक बाद में जब नब्बे दिन पूरे हो जाएं तो वो सरकार के पास उस कमर्शियल बिल को लेके जाएगी और सरकार उसको बीस करोड़ दे देगा। तो ये इस तरह से बैंक्स अर्निंग करते हैं। ये इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो एक सेल होने के बाद होते हैं, पहले नहीं। यानी गुड्स जो हैं वो रिलायंस गवर्नमेंट को भेज दे, गवर्नमेंट को गुड्स मिल जाएं, उसके बदले में गवर्नमेंट एक बिल रेज, बिल को एक्सेप्ट कर ले कि हाँ आपके गुड्स आ गए हैं, चेक हो गए हैं, सब कुछ ठीक है, बीस करोड़ रुपए आपके देने, नब्बे दिन बाद आके ले जाना, हमारी तरफ से बस अब पैसे देने रह गए, बाकी सब सेटल्ड है। फिर वो बिल लेके रिलायंस जाएगा एसबीआई के पास, एसबीआई कहेगा ठीक है दो परसेंट कम में आपको पैसा दे दे रहा हूँ, मैं बाद में गवर्नमेंट से पैसे ले लूँगा। तो ये होता है कमर्शियल बिल का प्रोसेस। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस होता है। जैसे इंडिया फाइलिंग्स ने एक बहुत अच्छा ग्राफ दिया हुआ है, बहुत अच्छी वेबसाइट है ये। तो यहाँ पे वो बताएंगे कि पहले ट्रेड हुआ, फिर इनवॉइस हुई, फिर बैंक के पास गए, बैंक ने डिस्काउंटिंग कर दिया बिल का, इसे बिल डिस्काउंटिंग प्रोसेस भी कहते हैं, ठीक है। बोलते हैं अच्छा बीस करोड़ रुपए हैं तो हमसे दो परसेंट कम ले जाओ। अब रिलायंस को भी लगेगा नब्बे दिन कौन रुके, बीस पर दो परसेंट कमी की तो बात है, पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट जाना था वहाँ तेरह परसेंट हो गया, कोई बड़ी बात नहीं है, रकम बड़ी है, ले लेता हूँ, ले लिया। अब बैंक को क्या मिला, बैंक को ये दो परसेंट मिला, बैंक ने ये बीस करोड़ रुपए नब्बे दिन के लिए ऐसा समझो दो परसेंट पे दिए, तो बैंक को भी कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट मिला, वो पैसा स्पेयर पड़ा हुआ था। फिर सबसे बड़ी बात है सरकारी बिल था, बैंक को भी पता पैसा कहीं नहीं जाना, नब्बे दिन बाद मिलेगा ही मिलेगा, इसे कहते हैं डिस्काउंटिंग। और बाद में बैंक अपने आप नब्बे दिन पूरे होते ही अपने आप सरकार से सेटलमेंट कर लेगी, रिलायंस की टेंशन खत्म।
तो यही दोनों के बीच का डिफरेंस है। लोग कंफ्यूज रहते हैं कमर्शियल पेपर और कमर्शियल बिल में। याद रखना, कमर्शियल बिल और कमर्शियल पेपर दोनों ही फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। कमर्शियल पेपर लोन रेज करने के लिए, फाइनेंशियल रेज करने के लिए यूज़ किया जाता है, और कमर्शियल बिल जो होते हैं वो एक तरह से कंपनी को अपने अपने मनी जो जो सामान उन्होंने बेचा है उसके मनी को रिकवर करने में यूज़ किए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये दोनों चीज़ें अपने अपने आप में इंपॉर्टेंट है। कमर्शियल पेपर कंपनीज जो हैं वो शॉर्ट टर्म फाइनेंस रिक्वायरमेंट के लिए रेस करती हैं और कमर्शियल बिल जो है वो कंपनी अपना पैसा निकालने के लिए यूज़ करती हैं। तो ये दोनों का डिफरेंस है। आगे दिया हुआ call money market. Call money market देखो, inter money inter bank money market होती है, एक बैंक दूसरे बैंक से ऑन कॉल पैसा ले सकता है। शॉर्ट टर्म फंडिंग नीड्स इससे पूरी की जाती है। चौदह दिन तक के लिए कॉल मनी मार्केट जो है वो ऑपरेट होती है। इसे भी हम फर्दर डिटेल में देखेंगे। अब कॉल मनी मार्केट एक तरह से बैंक्स एक दूसरे की हेल्प करते हैं रिजर्व को पूरा करने में। अब किसी बैंक को आज सीआरआर पूरा करने में दिक्कत हो रही है, ठीक है, आज के हिसाब से उसके पास सीआरआर नहीं है, उसने एसबीआई की दूसरी ब्रांच से पैसा मंगा लिया कॉल मनी पे, ठीक है। कॉल मनी ये बोरोइंग्स जो होती हैं ये बिना सिक्योरिटीज़ की होती हैं और छोटे छोटे इंटरेस्ट रेट पे होती है। इंटरेस्ट रेट के केस को हम आगे इसमें पढ़ेंगे। तो यूजुअली रेपो के केस पे, रेपो के इंटरेस्ट रेट पे कॉल मनी मार्केट में पैसा उठाया जाता है। अब कॉल मनी मार्केट में कौन कौन बोरो कर सकता है और कौन कौन सिर्फ लेंड कर सकता है। बोरोवर्स कौन बन सकते हैं? सारे बैंक्स बोरो कर सकते हैं, कोऑपरेटिव बैंक्स बोरो कर सकते हैं। किस किस से ले सकते हैं पैसा? एलआईसी से ले सकते हैं, जीआईसी से ले सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स और डेवलपमेंट बैंक से पैसा लिया जा सकता है, नाबार्ड से, आईडीबीआई से पैसा ले सकते हैं कॉल मनी में। इसके आगे हमें एक और कॉन्सेप्ट पढ़ना है, म्यूचुअल फंड। देखो म्यूचुअल फंड आपको मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट दोनों का कॉन्सेप्ट में दोनों जगह पढ़ा जाएगा, क्योंकि दोनों में आता है। अभी 1992 से इंडिया में इंट्रोड्यूस किए गए थे, आप सुनते ही होंगे एड्स में म्यूचुअल फंड सही है। ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी इंडिविजुअल्स को, पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो तो म्यूचुअल फंड्स खरीदो। सेबी कहता है सही है, 2000 से इसको सेबी के अंडर डाल दिया गया। अच्छा, म्यूचुअल फंड्स पे डुअल रेगुलेशन होता है। ये एक ऐसा फंड है जिस पे दो रेगुलेटरी बॉडीज काम करती हैं, एक सेबी, सेबी इसके फंड के टाइप को रेगुलेट करती है, कैसा फंड है, कैसे उसको इशू करना है, कैसे लोगों को बेचना है। आरबीआई जो है वो म्यूचुअल फंड्स की लिक्विडिटी क्राइसिस को मैनेज करती है। अगर म्यूचुअल फंड में कोई लिक्विडिटी क्राइसिस हो गई है तो आरबीआई मैनेज करती है। म्यूचुअल फंड का रेगुलेशन सेबी करती है। तो याद रखना दोनों ही ऑर्गेनाइजेशंस के रेगुलेशन में आता है। आरबीआई लिक्विडिटी की प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री की। Commercial bank, public, private financial institutions कोई भी म्यूचुअल फंड को सेट कर सकता है। सेबी से लाइसेंस लेना होता है, सेबी से पूरा का पूरा प्रावधान को पूरा करना होता है। अब ये समझते हैं म्यूचुअल फंड होता क्या है। देखो, मुझे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है, मुझे मार्केट की समझ नहीं है, मेरे पास इतना पैसा भी नहीं है, ठीक है। अब मैं गया एक म्यूचुअल फंड के पास, उसने कहा ठीक है एक काम करो, आप पाँच हज़ार रुपये महीना देते रहो, घर बैठे रहो।
एक साल के बाद मैं आपको दस परसेंट इंटरेस्ट दूंगा, ऐसा वो प्रॉमिस कर रहा है। मुझे भी लगता है कि मुझे स्टॉक मार्केट की समझ नहीं है, कौन सा स्टॉक कब खरीदना है कब बेचना है, मेरे पास इतना समय नहीं है, दिमाग नहीं है, तो मैंने वो पैसा अपना दे दिया। अब मेरे जैसे ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स होंगे, तो इस फंड मैनेजर ने क्या किया, हम सब लोगों से पैसे ले लिए और पैसे को पूल कर दिया, तो यानी म्यूचुअल पैसा हो गया। ये फंड में एक म्यूचुअल इन्वेस्टमेंट हो गया, आपका मेरा सबका मिलके एक फंड में पैसा चला गया। अब ये पर्सन समझदार आदमी है, ठीक है, इसको जहाँ समझ में आता है इन्वेस्ट करता है, रिटर्न आता है, ये सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करेगा, ये डेट में इन्वेस्ट करेगा, सरकार में पैसा लगाएगा, मतलब सरकार के <clears throat> बॉन्ड्स खरीदेगा, सिक्योरिटीज़ खरीदेगा, वो इसका मतलब, हमें इससे कोई मतलब नहीं। हाँ, हमें पैसे पहले बता देगा कि किस टाइप का म्यूचुअल फंड है, हाइब्रिड म्यूचुअल फंड है, स्टॉक मार्केट म्यूचुअल फंड है, डेट म्यूचुअल फंड है, सारी बातें हमें पहले बताएगा, ठीक है, डिटेल में। तो जैसे कहता है ना सेबी की subject to market risk, please read red herring prospectus, मतलब पहले समझ लो कि भैया कहाँ मेरा पैसा इन्वेस्ट करो, ये बता दो बस, तो बता देगा। फिर उसके बाद रिटर्न आएगा, रिटर्न में अपनी फीस काट के जो रिटर्न आएगा वो हमारे अकॉर्डिंग, जिसने जितना इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग उसको पैसा मिल जाएगा। म्यूचुअल फंड कभी गारंटीड रिटर्न नहीं देते हैं। अगर वो कह रहा है दस परसेंट रिटर्न आएगा, हो सकता है दस परसेंट रिटर्न आ जाए, कोई बड़ी बात नहीं, और हो सकता है कि माइनस दस परसेंट रिटर्न भी आए। तो ये इसलिए सेबी भी कहती है कि सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क। देखो अल्टीमेटली इन्वेस्ट तो मार्केट में करना है, मार्केट में जो फ्लक्चुएशन होगी वो आपके म्यूचुअल फंड में भी होगी। अगर आप म्यूचुअल फंड मैनेज करते हैं तो आप देखते होंगे आज आपका पाँच हज़ार रुपये का म्यूचुअल फंड कोई बड़ी बात नहीं है बावन सौ रुपये का हो, और कोई बड़ी बात नहीं कल मार्केट क्रैश कर जाए तो यही म्यूचुअल फंड बयालीस सौ रुपये का हो जाए, तो दिखाएगा कि भैया आप आठ सौ रुपये के हज़ार रुपये के लॉस में हो। तो ये है म्यूचुअल फंड का पूरा खेल। तो ये कहा जाता है बेस्ट वेल्थ क्रिएशन इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, क्योंकि जिनको मार्केट की समझ नहीं होती वो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। ये कैपिटल मार्केट और मनी मार्केट दोनों का दोनों का पार्ट होते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। सेबी जो है इसका रेगुलेशन देखती है और आरबीआई इसके मनी क्राइसिस को सॉल्व करती है। कोई फिक्स रिटर्न की बात, कोई फिक्स रिटर्न ऐसा सच नहीं होता। यही सेबी बार बार कहती है कि अपने म्यूचुअल फंड बायर्स को बेवकूफ़ मत बनाओ, सच बता दो। लेकिन वही है, बाइंग सेलिंग इंडस्ट्री है, तो वो एक मार्केटिंग वाला हिसाब हो जाता है। सबको कहा जाता है कि म्यूचुअल फंड अच्छी चीज़ है। हाँ, बाकी मार्केट से सेफ है माना जाता है, बेटर है, डिपेंड करता है आप कौन से फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब म्यूचुअल फंड देखो कई तरह के होते हैं, इतना ज़्यादा हमें डिटेल में जाने की जाने की ज़रूरत नहीं, हम समझ लेते हैं म्यूचुअल फंड ओपन एंडेड है, क्लोज एंडेड है, इक्विटी लिंक्ड है मतलब स्टॉक मार्केट से लिंक्ड है, बैलेंस्ड है, दोनों का स्टॉक और डेट का मिक्स है, सिर्फ डेट में, सरकार के डेट में, ठीक है, रिलायंस के डेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट का है, क्लोज एंडेड है, ओपन एंडेड कभी भी आओ कभी भी जाओ, ठीक है, कोई आप लगता है दो महीने बाद आपके पास पैसा नहीं, आप म्यूचुअल फंड से एग्जिट मार सकते हो। क्लोज एंडेड क्या होता है कि यूजुअली फिक्स टाइम के लिए, दो साल का फंड है तो आपको दो साल तक इन्वेस्ट करके रहना होता है। तो इस तरह के close ended open ended funds जो हैं वो मार्केट में अवेलेबल होते हैं। अब टाइप्स ऑफ म्यूचुअल फंड हमें बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। बॉन्ड फंड्स हैं, स्टॉक फंड्स हैं, मनी मार्केट हाइब्रिड फंड्स हैं। इसमें एक चीज़ जो बुक में दिया हुआ है वो नैव दिया हुआ है, नेट एसेट वैल्यू। देखो नैव क्या होता है, नैव बेसिकली जैसा मैंने आपको बताया कि ये पूरा का पूरा आपका डेली का जो मनी, जो डेली का आपका म्यूचुअल फंड का प्राइस है वो कैसे कैलकुलेट होता है कि लेटर से आपने हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए थे, अब वो हज़ार रुपये के शेयर आज बारह सौ रुपये के हो गए जिसमें इन्वेस्ट किए गए थे आपके म्यूचुअल फंड मैनेजर ने। तो जो भी करंट एसेट्स हैं बारह सौ रुपये, आपने हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया, आज दो सौ रुपये बढ़ा हुआ है, माइनस फंड की कोई भी लाइबिलिटीज़ हैं, ठीक है, कोई फंड से फ़ी कटना है, दो परसेंट फ़ी कटेगा, तो कट कटा के आपका नैव आता है per unit, net asset value, और इसी के अकॉर्डिंग आपका म्यूचुअल फंड जो है वो कैलकुलेट होता है। तो कहा जाता है कि म्यूचुअल फंड एक नैव के अकॉर्डिंग आप उसको मेजर कर सकते हो। ये प्राइस होता है at which investors buy fund units from a fund company and sell it back to the fund house. तो इसको कैलकुलेट, देखो कैलकुलेशन का बहुत लंबा प्रोसेस है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपने हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए हैं और आज वो पंद्रह सौ रुपये हो गए हैं, तो ये पंद्रह सौ में जो भी लाइबिलिटीज़ होंगी फंड की, मैनेजर की फ़ीस होगी, खर्चे होंगे, सब कट कटा के आपको शायद चौदह सौ पचास रुपये वापस मिल जाए। तो यही होती है नेट एसेट वैल्यू आज आपके फंड की, यानी जो आपने हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया था आज वो चौदह सौ पचास रुपये का है, ये होती है वैल्यू। अब म्यूचुअल फंड कुछ एक्सचेंज, एक्सचेंज ट्रेडेड भी होते हैं, उनको एक्सचेंज पे रख दिया जाता है। जैसे जैसे मार्केट ऊपर नीचे जाती जाती है वैसे वैसे वो म्यूचुअल फंड्स के प्राइसिंग भी चेंज होती रहती है, ठीक है। आपके जो प्रॉफिट एंड लॉसेज है वो बदलते रहते हैं, बहुत लिक्विड होते हैं, इसको आप कभी भी बेच सकते हो, डायरेक्टली बेच सकते हो, ठीक है। तो ई टी एफ फंड्स होते हैं, जैसे भारत 22 एक फंड आया था, उसको बनाया गया था, उसमें आपने इन्वेस्ट किया, कल आपको लगता है कि आपको फंड नहीं रखना, आप कल ही बेच दो, परसों बेच दो, कभी भी बेच दो। तो ये सारी चीज़ें जो है म्यूचुअल फंड की इंपॉर्टेंट है। एक्सचेंज ट्रेडेड फंड को थोड़ा बेटर माना जाता है क्योंकि वो मार्केट के अकॉर्डिंग वर्क करता है, वो सस्ता होता है, सस्ता एज इन कि उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ी नहीं देनी पड़ती अपने फंड मैनेजर की, क्योंकि वो मार्केट से लिंक कर दिया जाता है। अब इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस देखो क्या है, डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है रिस्क का, ठीक है, रिस्क तो रहता ही रहता है लेकिन डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है, ठीक है। आप कुछ पैसा कहते हैं सारा पैसा एक जगह इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, कुछ पैसा आपने गोल्ड में कर दिया, कुछ स्टॉक में कर दिया, कुछ म्यूचुअल फंड में कर दिया। लिक्विडिटी इसकी रहती रहती है पर रिटर्न इश्यूज रहते हैं, कोई गारंटी नहीं है रिटर्न फिक्स मिलेगा नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट बैक्ड रेगुलेटरी होती है इसके लिए, सेबी इसको, क्योंकि सेबी मैनेज करती है तो कोशिश यही की जाती है जब जब कोई भी म्यूचुअल फंड डिफ़ॉल्ट करता है तो आरबीआई और सेबी बचाने आ जाती है। जैसे अभी हमने देखा फ्रैंकलिन टेम्पल्टन के फंड्स ने डिफ़ॉल्ट किया तो सेबी ने उस पर प्रेशर बनाया, ठीक है, और टाइम के साथ साथ जैसे जैसे फंड रिवाइव हुआ, लेट हुए लोगों के पैसे लेकिन वापस आ गए, रिटर्न नहीं हुआ लेकिन एक्चुअल प्रिंसिपल अमाउंट तो एटलीस्ट लोगों का वापस आया, रिटर्न उनको कुछ खास नहीं मिला, प्रॉफिट्स नहीं हुए लेकिन अपने जो पैसे थे, जो अपनी जमा पूंजी थी वो वापस आ गई। और थोड़ा ईजी होता है इन्वेस्टर के लिए क्योंकि यहाँ पे जो क्राइसिस होती है, जो भी लॉसेज होते हैं वो शेयर हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आप ये समझिए कि आपने किसी समझदार आदमी को पैसे दे दिए म्यूचुअल फंड के नाम पे, अब वो आपके पैसे मैनेज कर रहा है क्योंकि आपको नहीं पता कैसे मैनेज किया जाता है। कोई एक्सपर्टाइज रिक्वायर्ड नहीं है, कोई फंड देख लो उसमें इन्वेस्ट कर दो। अब सेबी टाइम टू टाइम सर्कुलर निकालती रहती है, सेबी बताती रहती है किस किस तरह के फंड्स होंगे। तो सेबी ने छः तरह के फंड्स बताए हुए हैं, ठीक है। इसकी इक्विटी, डेट स्कीम्स हम देख चुके हैं अभी। हाइब्रिड है स्कीम है जिसमें डेट और इक्विटी दोनों में होगा। सॉल्यूशन ओरिएंटेड है जैसे रिटायरमेंट पेंशन प्लान है, ये फंड है, वो फंड है, चाइल्ड केयर फंड है, इस तरह के फंड्स होते हैं या अदर स्कीम्स। सिर्फ छः ही तरह के फंड्स लाए जाएंगे। पहले क्या था, कंपनी जितने सारे फंड्स ले आई थी कि लोग कंफ्यूज हो जाते थे किस में करें, कंपनी खुद भी उनको बता नहीं पाती थी, तो लोग कंफ्यूज स्टेट में रहते थे। इसलिए अब इसको सिर्फ छः तरह के फंड्स को उतारा गया है 2017 से। आगे देखने में SBI discount and finance house of India limited, ये एक प्राइमरी डीलर की तरह इंस्टीट्यूशन है जिसको 88 में आरबीआई ने जॉइंटली स्टैब्लिश किया था। अभी एसबीआई के पास है, इसलिए एसबीआई के नाम से इसे जाना जाता है। अब प्राइमरी डीलर इंस्टीट्यूशन करता क्या ये समझ लेते हैं। ये बेसिकली गवर्नमेंट को हेल्प करता है बुक बिल्डिंग प्रोसेस में। बुक बिल्डिंग प्रोसेस का मतलब जो गवर्नमेंट की प्राइमरी सिक्योरिटीज़ होती है, जो गवर्नमेंट मार्केट में लेके आती है, ट्रेजरी बिल्स, ट्रेजरी बॉन्ड्स, ये इनको खरीद के टाइम टू टाइम इनको खरीदती रहती है, बेचती रहती है, इसकी लिक्विडिटी बनाए रखती है और फिर सेकेंडरी मार्केट ट्रांजेक्शन्स में हेल्प करती है ये, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि गवर्नमेंट से खरीदती है और फर्दर आगे सेकेंडरी ट्रांजेक्शन्स कराती है। ऐसा नहीं हो कि गवर्नमेंट ने ट्रेजरी बॉन्ड्स इशू किया और कोई खरीदने वाला नहीं है, तो उससे मार्केट में गवर्नमेंट की रेपुटेशन बहुत ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए प्राइमरी डीलर की तरह गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज़ वगैरह को खरीदती रहती है टाइम टू टाइम, फिर बैंक्स वगैरह इससे खरीदते रहते हैं, बैंक्स इससे या बाकी जो सेकेंडरी डीलर्स होते हैं वो इनसे इन सिक्योरिटीज़ को, गवर्नमेंट ट्रेजरी बिल्स को खरीदते रहते हैं। तो इंपॉर्टेंट हो जाती है, एक तरह से दो दोनों फंक्शन करती है, लेंडर के और बोरोवर के भी। क्या होगा, ये लिक्विडिटी भी मेंटेन रखेगी और फाइनेंशियल मार्केट में स्टेबिलिटी भी मेंटेन रखेगी। तो ये एक इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। इसके बाद जो हमें टर्म समझनी है वो है कैपिटल मार्केट। वो हम फर्दर अगले चैप्टर में और डिटेल में देखेंगे। कैपिटल मार्केट हर वो मार्केट होगी जो 365 दिन से ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए वर्क करती है। अब कैपिटल मार्केट की ज़रूरत क्यों पड़ी, जो लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग नीड्स है कंपनीज की, सरकार की, वो कहाँ से आएगी, वो कैपिटल मार्केट से आती है। और यूजुअली लॉन्ग टर्म बोरोइंग क्यों की जाती है, प्रोडक्टिव एसेट्स बनाने में या कैपिटल एसेट्स। कैपिटल एसेट्स का मतलब कि कोई इंडस्ट्री बनानी है, हाईवे बनाना है, तो अब कहने को तो उसमें खर्चा किया, पर कुछ कैपिटल खर्च करने के बाद भी कुछ एसेट तो क्रिएट हुआ, एक इंडस्ट्री क्रिएट हुई, मशीनरी क्रिएट हुई, तो वो कैपिटल एसेट्स होते हैं। अब प्रोडक्टिव एसेट बनाने के लिए लंबी अवधि के जब लोन चाहिए होते हैं तो वो कैपिटल मार्केट से उठाए जाते हैं। ये इंडस्ट्रियलाइजेशन की एक रिक्वायरमेंट भी थी, रिजल्ट भी था। और इसको कहा जाता है कि कैपिटल मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट जो फंक्शनरीज होते हैं वो बैंक्स होते हैं, क्योंकि कैपिटल मार्केट वाले लोन्स साहूकार तो देंगे नहीं, अब साहूकार से लोन लेंगे 20 साल का 50 परसेंट सालाना इंटरेस्ट पे, तो आदमी तो कभी रिफंड रिटर्न ही नहीं कर पाएगा। तो कैपिटल मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट जो फंक्शनरीज होते हैं वो बैंक्स होते हैं, उनको प्राइमरी पिलर कहा जाता है। उसके बाद म्यूचुअल फंड, जैसे अभी हमने म्यूचुअल फंड पढ़ा, अब म्यूचुअल फंड ने हमसे पैसे लिए और वो आगे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में, गवर्नमेंट डेट में भी इन्वेस्ट करता है, कमर्शियल पेपर्स में इन्वेस्ट करता है, बड़ी कंपनीज को लंबे लोन देने में इन्वेस्ट करता है। तो इस तरह से ये कैपिटल मार्केट जो है फंक्शन करती हैं। स्टॉक मार्केट भी कैपिटल मार्केट का पार्ट है, इंश्योरेंस भी कैपिटल मार्केट का पार्ट है। और जितनी वाइब्रेंट आपकी कैपिटल मार्केट होगी उतनी वाइब्रेंट इकोनॉमी होगी। कैपिटल मार्केट ज़रूरी है इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, ग्रोथ के लिए, इसलिए इसको ओवर द टाइम स्टैब्लिश किया गया। जैसा मैंने आपको बताया, प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग करनी होती थी नाइनटीन एटीज़ में जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो रहा था, तो सरकारों के पास पैसे नहीं होते थे, बैंक्स के पास पैसे नहीं होते थे सपोर्ट करने के लिए हाईवेज प्रोजेक्ट्स को, इंडस्ट्रियलाइजेशन को। तो इसीलिए हमने कैपिटल मार्केट को ओपन किया। तो कैपिटल मार्केट में क्योंकि जो रेगुलर बैंक्स थे उनके पास पैसा नहीं था, सेविंग रेट कम था, तो वो फर्दर इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते थे। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशंस को स्टैब्लिश किया जो डेवलपमेंट बैंक्स बने आगे जाके, जिन्हें आप ऑल इंडिया फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस भी कह सकते हैं। जैसे उस समय में आईसीआईसीआई एक टाइम में यही था। तो ये इंस्टीट्यूशन सिर्फ सरकार को लोन देने के लिए बनाए गए थे। स्पेशलाइज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस थे और स्टेट लेवल इंस्टीट्यूशंस थे, जिसमें आपको नाबार्ड भी दिखेगा, जिसमें आपको सिडबी भी दिखेगा, इस तरह के इंस्टीट्यूशंस। जैसे कि आप देखेंगे पहले जो ऑल इंडिया फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस थे, आईसीआईसीआई, आईडीबीआई, सिडबी जैसे इंस्टीट्यूशंस डेवलप किए गए। इनका काम क्या था? बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करना, फंड करना। ओवर द टाइम ये डेवलप, ओवर द टाइम ये यूनिवर्सल बैंक्स में कन्वर्ट किए गए जैसे जैसे ज़रूरत बढ़ पड़ती गई। ठीक है, तो पब्लिक सेक्टर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को सेंट्रल गवर्नमेंट फंड करती थी, ये फिक्स इंटरेस्ट पे पैसा बांटते थे, फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ करते थे, ठीक है, एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए। सिडबी स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के लिए, नाबार्ड एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए। हल्के हल्के इन्हें बैंक्स में मर्ज करते गए हम। नरसिम्हन कमेटी आई, नरसिम्हन कमेटी ने कहा एक ऑल इंडिया डेवलपमेंट बैंक्स की ज़रूरत है, ठीक है, तो इसलिए इनको बैंकिंग सेक्टर से लिंक किया गया। इस तरह से आईसीआईसीआई, आईडीबीआई को फर्दर जाके बैंक्स में कन्वर्ट किया गया। तो इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें, किसका किससे मर्जर हुआ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हमें ये पता होना चाहिए कि ऑल इंडिया फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो ज़रूरी थे, ओवर द टाइम वो डेवलपमेंट बैंक्स में कन्वर्ट हो गए। अभी आपके पास नाबार्ड, सिडबी, एग्जिम बैंक और नेशनल हाउसिंग बैंक, ये चार ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की तरह काम कर रहे हैं। इनका काम सिर्फ फाइनेंस देना है, ठीक है। आप यहाँ जाके खाता नहीं खुलवा सकते, आप एग्जिम बैंक में, नाबार्ड में जाके खाता नहीं खुलवा सकते, बस ये लोन देते हैं। स्पेशलाइज फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस एक तरह से इन्हें कहा जाता है। ज़रूरत क्या है इनकी? ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि स्पेशल एरियाज़ में फंड चाहिए थे। अब एग्रीकल्चर फंड नाबार्ड देगा, एग्रीकल्चर लोन नाबार्ड देगा। इस तरह से यूटीआई, टूरिज्म फाइनेंस कॉरपोरेशन, ये सारी जो, जो जितने भी ये इस तरह के इंस्टीट्यूशन है ओवर द टाइम डेवलप किए गए। इसके बाद गवर्नमेंट को लगा कि हमें इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस भी चाहिए, तो एल आई सी, यू टी आई और जी आई सी जैसे इंस्टीट्यूशंस को डेवलप किया गया। स्टेट्स ने अपने इंस्टीट्यूशंस बनाए, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से ओवर द टाइम डेवलप होती रहीं। अब इसके अलावा जो हमें पढ़ना है वो एफ एस डी सी के बारे में, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डेवलपमेंट काउंसिल, ये क्या है? इसको 2010 में स्टैब्लिश किया गया था। इसका काम है कि देश में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मेंटेन रखना, कोऑर्डिनेशन करना फाइनेंशियल सेक्टर का। ये एक स्टेचुटरी बॉडी नहीं है, इंपॉर्टेंट है। तो अभी क्यों है, गवर्नमेंट ने एफ एस डी सी को एक्सपैंड किया है। इसमें minister of state economic affairs को भी इसका पार्ट बनाया है और secretary department of I T electronics को भी पार्ट बनाया है। रेवेन्यू सेक्रेटरी को भी इसमें रखा गया है। आइडिया क्या है, डिजिटल इकोनॉमी को बेटर करना है, ठीक है। तो अब जो चेयरमैन है इंसॉल्वेंसी बोर्ड के, उसको भी पार्ट बनाया गया है। एफ एस डी सी एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है देश की। इतना ही हमें इसके लिए पढ़ना है, इस चैप्टर में इतना ही है। कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। Consider the following statement with regard to mutual funds. Mutual fund group is run by group of qualified people जो फॉर्म करते हैं एक asset management company. Mutual funds are compulsory registered with RBI. Infrastructure investment trust and REITs are examples of mutual funds. इसको हम फर्दर भी देखेंगे आगे और डिटेल में। आपको बस इतना पता होना चाहिए कि रजिस्टर उनका सेबी के साथ होता है, ये बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो 1 एंड 3 आर करेक्ट, ठीक है। तो अगर आप 2 को रॉन्ग कर दें तो आपका आंसर वैसे भी सॉल्व हो जाएगा। चलते हैं कॉल मनी के लिए कौन सा ट्रू नहीं है। ये एक इंटरबैंक मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है जहाँ पे funds are borrowed and lent generally for one day. Funds can be borrowed for a maximum period of 14 days. Schedule commercial bank, cooperative banks, ये दोनों लेंडर और बोरोवर की तरह वर्क करते हैं। Mutual funds are allowed to operate only as borrowers in money market, call money market. Call money market में म्यूचुअल फंड्स बोरोवर नहीं होते, लेंडर्स होते हैं। देखो म्यूचुअल फंड तो बोरोवर हो भी नहीं सकते, उनके पास तो पहले ही पैसा है लोगों का, हमारा आपका पैसा उन्हीं के पास है, वो इन्वेस्ट करते हैं बैंक्स में। तो डी यहाँ पे गलत है। चलते हैं क्वेश्चन 3 की तरफ। Hybrid annuity model last chapter का क्वेश्चन है ये। Consider the following statement. Under this model risk related to inflation and cost overruns are covered by private sector. हैम आपने देखो, याद करो। Private player is paid a fix sum of economic compensation. अगर प्राइवेट प्लेयर फिक्स सम मिलेगा उसको, तो फिर जो प्राइवेट सेक्टर है उसको इन्फ्लेशन की कॉस्ट और ओवररन कॉस्ट नहीं बेयर करनी पड़ेगी। कौन करेगा? गवर्नमेंट करेगा। तो 1 रॉन्ग है। अगर फर्स्ट रॉन्ग हो जाता है तो आपका आंसर वैसे भी सॉल्व हो गया। 40-60 के रेशियो से फंडिंग का डिवीजन यहाँ पे होता है।
Swiss challenge Swiss challenge model हमने देखा था, एक बिडर आता है, फिर वो चैलेंज करता है, बिड, उसकी बिड दी जाती है, फिर गवर्नमेंट उस बिड को पब्लिक करती है, फिर उसको चैलेंज करती है, फिर ओरिजिनल बिडर के पास जाते हैं और पूछते हैं कि वो पर्सन ये भाव में दे रहा है, तुम दोगे क्या, तो अकॉर्डिंगली जो <clears throat> प्रोक्योरमेंट है वो किया जाता है। तो इसमें ए करेक्ट होगा, पब्लिक प्रोक्योरमेंट मॉडल। तो आशा करता हूँ चैप्टर आपको समझ में आया होगा। अगले सेशन में मिलेंगे Chapter 12 के साथ। जो चीज़ें यहाँ पे डिटेल में डिस्कस नहीं की हैं वो Chapter ट्वेल्व, 12 में करेंगे, क्योंकि वो उसका इनहेरेंट पार्ट है। तब तक के लिए आप वीडियोस को देखते रहिए। पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.